बड़ी खबर चंदिगर से आ रही है जहाँ पर अकाली दल ने जोरदार हंगामा किया है अकाली दल के कारेकरता पुलिस से भिढ़ गए अकाली दल के कारेकरता जो थे वो आपको पता दे कि अभी हाली में जो तीन नए किसान कानून पास हुए हैं इसको लेकर विरोध पर दर्शन करें थे और साती सात आपको पता दे पुलिस ने सुखबीर सिंग बादल को भी हिरासत में लिया है पुलिस ने सुखबीर सिंग बादल को भी हिरासत में लिया है तस्वीरे आप देख रहे हैं ये चंदीगड की तस्वीर है और उस वक्त की तस्वीर है जब अकाली दल के कारेकरता भिड़ गए थे पुलिस के साथ और देखे कैसे पुलिस ने लाठी चार्ज भी वहाँ पर किया और ये उस वक्त की तस्वीर है जब अकाली दल के कारेकरता और पुलिस सामने थी और दे देखिए पानी की बचारे तक छोड़नी पड़ी और कैसे पुलिस देखिए कैसे दंडो से पीट रही है कारे करताओं को क्रिशी बिलों को लेकर पंजाब और हर्याना में किसा सडकों पर रहें तो वहीं स्यासत दल भी सडकों पर उतर हैं इसके बिरोध में अगर बात करें शिर्मोणी अकाली दल की तो आज उन्होंने जो पूरे पंजाब भर में ट्रेक्टर रैली जो है वो निकाली वूई या और उसी के सिलसिले में अभी अमरी सर से जो शिर्मोणी अकाली के अध्यक्षा सुक्फिर बादल आप देख सकते हैं कि वो पंजाब और चंडिगड का बोडरा है वहाँ पर पहुंचे हुएं वहीं दूसरी और जो पूर्व केंद्रिय मंतरी है हर्समिलक और बादल उन्ह उन्हें भी आतलवंडी साबो से रैली निकाल कर जो है जिर्क प्रपहुंची है जहां पर उन्हें गिरिफतार कर लिया गया है और हलका सा जो है वो लाटी चार्ज भी वहाँ पर किया गया है तो अभी आप देख सकते हैं तस्वीरों के कि यहां पर जो है वो सुखिर पंजाब में बिरोध हो रहा है चाहे स्यासी दल है चाहे फिर किसान है वो इसका बिरोध कर रहे है और उसी के सिलसिले में आज जो शिर्मोनी आकाली दल है उन्होंने रैली निकाली है और सुबह से क्रीब आठ बज़े से अमरिसर से रैली शुरू हुई थी और अभी पंजाब का जो बॉडर है वहाँ पर पहुंची हुई है तो स्वीर आपदुर किसी चंदिकर से जहां पर काली दल के कारेकरता पुलिस के साथ भेड़ गए और सुबिर सिंग पादल को भी हिरासत में लिया गया